Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आप सभी का स्वागत है मेरे इस प्यारे से चैनल पे और हम आज स्टार्ट कर रहे हैं बेसिक मैथ्स। तो आज की जो क्लास का नाम है वो है बेसिक मैथ। तो ये जो एक क्लासेस हैं बेसिक मैथ्स की दोस्तों, ये आप सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, because आपके बेसिक मैथ्स से रिलेटेड जो भी एग्ज़ाम्स हैं, चाहे वो नवोदय का एग्ज़ाम हो, ओके, चाहे वो आर्मी का एग्ज़ाम हो, ओके, चाहे वो बड़े लेवल पे देखा जाए तो पटवारी की परीक्षाएँ हों, ओके, या आपकी ग्रेड टू एंड थ्री की परीक्षाएँ हों, और चाहे आपकी एसएससी, रेलवे, ओके, और पोस्टल के एग्ज़ाम हो, तो ये परीक्षाएँ जो होंगी इन सभी बेसिक मैथ्स के कंसेप्ट जो रहेंगे बहुत अच्छे से मैं इन लेक्चर्स में कंप्लीट करूँगा, ठीक है। तो ये मतलब छोटे लेवल से लेकर के बड़े लेवल तक के लिए बहुत अच्छी क्लासेस यहाँ पे मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ। आप इन क्लासेस को पढ़िए, अपने डाउट लाइए, कमेंट बॉक्स पे कमेंट कीजिए। अगर कोई आपकी ऐसी विशेष प्रकार की समस्याएँ हैं, सब्जेक्ट में कोई टॉपिक ऐड करना है तो अपन उसको ज़रूर दिखाएंगे, ज़रूर कराएंगे। चलिए तो फिर देर ना करते हुए आज की क्लास को हम आगे स्टार्ट करते हैं बड़े मज़ेदार तरीके से। और आज हमारा जो इस बैच का नाम मैंने दिया है युवराज बैच। मैं पहले आपको बता दूं कि ये जो बैच हमारा स्टार्ट हो रहा है, इस बैच का नाम है युवराज बैच, ओके, क्योंकि इसमें छोटे से लेकर के बड़े दोनों इसमें मर्ज होंगे, इसलिए इस बैच का नाम क्या होता है, युवराज, ओके। तो आइए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो आज हम कुछ टॉपिक सीखने वाले हैं। आज के टॉपिक में मेरा जो मेन टॉपिक रहेगा जिसका नाम है डेसिमल, पढ़ाने वाला हूं मैं आपको, ओके। आज मैं आपको क्या पढ़ाने वाला हूं, डेसिमल। तो भाई डेसिमल हम यूज़ क्यों करते हैं, सबसे पहली बात हम जानना चाहते हैं कि डेसिमल हम यूज़ क्यों करते हैं। देखिए डेसिमल यूज़ क्यों करते हैं, मैंने ये सवाल किया है। अगर आपके पास कोई चीज़ कंप्लीट है, अगर आपके पास कोई चीज़ क्या है, कंप्लीट है, तो आपके पास जैसे मान लीजिए दो पेन है, आपके पास तीन शर्ट हैं, आपके पास चार साइकिल हैं, तो आपको यहाँ पे कुछ लगाना नहीं है साथ में। बट ज़िंदगी में कुछ चीज़ें होती हैं जो कंप्लीट नहीं होती हैं, ओके। जैसे मान लीजिए आपको चाहिए है एक ब्रेड और साथ में आधा bread, half bread, okay, half bread. तो आप क्या करेंगे, वन ब्रेड एंड हाफ को क्या बोलते हैं मैथ्स में, one by two, okay, one by two. तो बच्चों ये जो ये जो चीज़ है ना, ऐसी जब हमारे पास सिचुएशन आती है तो हमको डेसिमल में रिप्रेजेंट करना पड़ता है। मतलब इनकम्प्लीट चीज़ों को एक्सप्रेस करने के लिए हमें क्या लगाना पड़ता है, डेसिमल। आइए तो वन और प्लस वन बाई टू को मैं क्या लिखूंगा, वन पॉइंट फाइव। क्या लिखूंगा, one point five.
One point
क्यों लिखूंगा, क्योंकि वन तो कंप्लीट है बट वन बाई टू मतलब zero point five, zero point Five.
five
Okay, one तो कंप्लीट है but one by two incomplete है। वन बाई टू क्या है?
Income
incomplete है ना। वन बाई टू क्या है? इनकम्प्लीट। और ये जो आपको दिख रहा है ना, इसको अपन बोलते हैं फ्रैक्शन। क्या बोलते हैं?
fraction
fraction. तो ये फ्रैक्शन जो है इनकम्प्लीट है, तो इनकम्प्लीट को अपन ने डेसिमल फॉर्म में तोड़ लिया तो कितना हो गया? Zero point five.
five
So all total ये क्या बन गया है? One point five.
one point five
ठीक है, ऑल टोटल ये क्या बन चुका है? One point five.
one point five
तो ये तो हुआ भाई फ्रैक्शन डेसिमल, इसलिए अपन डेसिमल यूज करते हैं, है ना। तो आपके पास मान लीजिए कंप्लीट वन ब्रेड है और हाफ ब्रेड है, तो आप कहेंगे मेरे पास कितना ब्रेड है? मेरे पास वन पॉइंट फाइव ब्रेड है। तो समझ जाएगा सामने वाला कि भाई ये कह रहा है कि मेरे पास वन पॉइंट फाइव ब्रेड है, इसका मतलब वन पॉइंट फाइव ब्रेड का मतलब है वन पॉइंट फाइव ब्रेड अगर ये कह रहा है, इसका मतलब इसके पास एक ब्रेड कंप्लीट है और एक ब्रेड का हाफ पार्ट है। एक ब्रेड का कितना है?
हाँ
हाफ पार्ट। तो क्या लिखेंगे? वन प्लस ज़ीरो पॉइंट फाइव। आप देख लीजिए करके, वन के बाद कुछ नहीं है तो वन पॉइंट ज़ीरो एंड यहाँ क्या लगा दो? ज़ीरो पॉइंट फाइव। तो आंसर कितना आएगा? वन पॉइंट फाइव। अभी अगर आप नए हैं तो आपको बहुत सारी प्रैक्टिस लगेगी। ओके, धीरे धीरे आपको ये समझ में आ जाएगा कि ये होता कैसे है, बट शुरुआत में आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस लगेगी कि डेसिमल में कन्वर्ट कैसे करते हैं। चलो जैसे मान लो एक मैं एग्जाम्पल आपको देता हूं कि थ्री बाई टू को डेसिमल में कन्वर्ट करो, थ्री बाई टू। ये देखिए ये नंबर अपने आप में कंप्लीट नहीं है। क्यों? क्यों कंप्लीट नहीं? क्योंकि थ्री में टू का पूरा पूरा डिवीजन नहीं जाएगा। थ्री में टू का पूरा पूरा डिवीजन नहीं जाएगा।
नहीं जाए
अगर मैं यहीं पर लिखता मैं सिक्स बाई थ्री तो ये कंप्लीट है, because three में सिक्स का पूरा पूरा डिवीजन चला जाता और ये क्या हो जाता? टू। बट यहाँ पर ये कंप्लीट डिवीजन नहीं जाएगा। ओके, यहाँ पर ये कंप्लीट डिवीजन नहीं जाएगा।
नहीं जाए
आइए तो कंप्लीट डिवीजन करने के लिए हम क्या करते हैं, डेसिमल फॉर्म में डिवीजन करेंगे। यहाँ लिखिए थ्री और यहाँ लिखिए टू। ओके, ये आपने लिखा थ्री और टू, बढ़िया डिवीजन जान लीजिए क्या आएगा, टू वन जा टू, लियो भाई वन आ गया।
टू
अब डिवीजन नहीं जाएगा तो आपको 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 डेसिमल लाना पड़ेगा।
डेसिमल
तो जैसे आप डेसिमल की एंट्री रखते हैं आपको एक विशेष पावर मिल जाती है मैथ की, जीरो लगाने की।
ज़ीरो
कितनी जीरो? जीरो लगाने की आपको पावर मिल जाती है और आप एक जीरो इस्तेमाल कर सकते हैं। कितने जीरो?
एक
एक जीरो। ओके, आपको वन जीरो लगाने की पावर एक बार में एक जीरो, चाहो तो आप कितने जीरो लगा सकते हो बट एक बार में एक जीरो।
एक
तो चलिए अब टू की टेबल पढ़िए, टेन कितने बार आएगा? फाइव बार। सो कितना हो गया भाई ये टेन से टेन कैंसिल, आंसर थ्री में टू का डिवाइड करने पर बोलिए कितना आया?
वन पॉइंट
वन पॉइंट फाइव। तो ये है डेसिमल इस तरीके से आता है, डेसिमल इस तरीके से आता है।
आता है।
चलिए एक प्रैक्टिकल प्रॉब्लम लेते हैं, डेसिमल क्यों आता है, कैसे आता है। मैं कह देता हूं कि मान लीजिए आपके पास है टोटल कितने ब्रेड हैं आपके पास। Suppose if you have, if you have You have कितने ब्रेड ले लूं भाई? फाइव ब्रेड। कितने ब्रेड ले लूं?
Five.
Five bread. आपके पास पांच ब्रेड हैं आपके टिफिन बॉक्स में, और आपने अपने कितने दोस्तों का इनवाइट कर दिया खाने के लिए? मान लो ट्वेल्व फ्रेंड्स को। कितने फ्रेंड्स को?
Twelve.
Twelve friends को आपने इनवाइट कर दिया। ओके, एंड you invited, चलो ट्वेल्व को मत करो, सेवन को कर दो। कितने कर दो?
Seven.
Seven को। And you invited seven friends, और आपने सेवन फ्रेंड्स को इनवाइट कर दिया। तो आपको बताना है कि हर एक को कितनी ब्रेड देनी पड़ेगी। तो देखिए ब्रेड पांच है, खाने वाले ब्रेड तो कम है और खाने वाले ज़्यादा हैं। बोलो यस और नो। तो ब्रेड को आपको तोड़ना पड़ेगा, ब्रेड को आपको तोड़ना पड़ेगा।
Four number.
तो कितनी ब्रेड देनी पड़ेगी? पांच को डिवाइड करो कितने हिस्सों में?
Seven.
Seven हिस्सों में। यस और नो। मतलब फाइव को डिवाइड करना कितने पार्ट में? सेवन पार्ट में। अब भाई नॉर्मली तो आंखों से समझ में नहीं आ रहा कितना होगा, चलिए तो डिवाइड करते हैं। फाइव डिवाइडेड बाई Seven, लो डिवीजन जाएगा क्या?
Seven. Nine.
Decimal की हो गई एंट्री, और डेसिमल दिखाई दिए इसलिए क्या लगाते हैं? जीरो। दिखाई दे यहाँ पे, है ना, ये दिखने वाला जीरो है। ये कौन सा वाला जीरो है? दिखने वाला, है ना। डेसिमल की हो गई एंट्री। अब डेसिमल लगाने के बाद आपको एक पावर आ जाती है, क्या लगाने की? जीरो।
Zero.
तो डेसिमल लगाने के बाद आपको किस चीज़ की पावर आ गई?
Zero.
Zero लगाने की। चलिए तो सेवन जीरो आपने लगा दिया डेसिमल लगाने के बाद वाला। ये कौन सा था? ये दिखने वाला था, याद रहेगा, ये दिखने वाला था। और ये है आपका डेसिमल। और अब आपके पास पढ़िए कितने बार, सेवन सेवन या फोर्टी Nine, कितना आ गया बोलिए यहाँ पे?
Forty nine. One.
One. अच्छा डेसिमल लगा हुआ है तो जीरो लगाने की पावर आपके पास अभी भी है कि नहीं है?
है।
है, तो जीरो लगा दीजिए। और सेवन वन जा कितना हो गया भाई?
Seven.
Seven. Okay, फिर कितना आ गया आपके यहाँ?
Three.
Three. चलिए फिर जीरो लग जाएगा यहाँ पे। सेवन फोर जा कितना? Twenty Eight.
Twenty eight.
Okay, कितना आ गया बोलिए यहाँ पे? टू आ गया। फिर जीरो लग जाएगा यहाँ पे। ओके, सेवन टू जा कितना?
Fourteen.
Fourteen. फिर कितना आ गया यहाँ पे?
Six.
Six. अरे भाई ये तो बढ़ता ही जा रहा है, है ना, ये कभी रुक नहीं रहा है। ऐसी सिचुएशन में आपको क्या करना है, छोटी क्लासेस में आपको टू डिजिट तक आपका आंसर लिखना है। तो your answer will be zero point seven one. कितना लोगे?
Zero point seven one.
समझ में आ गया? तो ये है आपका डेसिमल डिवीजन। क्या है आपका?
Decimal division.
कोई क्लियर हो गया ना? तो ये कहलाता है आपका डेसिमल डिवीजन। इस तरीके से आप अपने नंबर्स को simple division, not decimal division, आपको इस तरीके से सिंपल डिवाइड करोगे और डेसिमल आना होगा तो आ जाएगा। समझ में आ गया ना? क्लियर हो गया ना? तो जिस समय कंप्लीट डिवीजन होता है उस समय डेसिमल नहीं आता है, बट जब इनकम्प्लीट डिवीजन होता है तो डेसिमल आता है।
आता है।
ओके, आ गई मेरी बात समझ में? कोई डाउट तो नहीं आपको इसमें?
नहीं।
चलिए आगे बात करते हैं। तो जो हमारे टॉपिक्स हैं, जो हमको मेनली आज मैं जिनको क्लास में पढ़ाने के लिए यहाँ पे क्लास ली है, तो उनके टॉपिक्स के मैं आपको नाम बता देता हूँ भाई वो टॉपिक्स कौन-कौन से हैं। एक तो टॉपिक है अपना जिसका नाम है decimal to fraction, decimal to fraction, ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है।
Fraction.
दूसरा टॉपिक है fraction to decimal, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है।
decimal
ओके, फिर इसके बाद डेसिमल टू फ्रैक्शन कर लेंगे, फिर फ्रैक्शनल फ्रैक्शन टू डेसिमल, फिर इसके बाद क्या सीखना हमको, decimal addition, decimal addition.
addition
Okay, चौथा अपन को सीखना है डेसिमल सब्ट्रैक्शन। क्या सीखना है? डेसिमल सब्ट्रैक्शन। फिर अपन को सीखना है डेसिमल मल्टीप्लिकेशन एंड लास्ट है डेसिमल डिवीजन। बोलो, इतने टॉपिक अपन को कवर करने हैं और फिर मैं आपको कराऊंगा कुछ एग्जाम के आए हुए क्वेश्चंस, डिफिकल्ट डिफिकल्ट। ठीक है दोस्तों, तो आइए जी देखते हैं मजेदार बात क्या है इसमें। ओके चलो, तो सबसे पहले आज हमें सीखना है decimal to fraction. Okay, decimal to fraction, ठीक है। चलिए डेसिमल टू फ्रैक्शन कैसे बदलते हैं। आपको मैं बोलूँगा कि फ्रैक्शन को डेसिमल में बदलो तो बहुत इजीली बदल लोगे। जैसे आपके पास कोई फ्रैक्शन लिखा हुआ है, सपोज आपके पास कोई फ्रैक्शन लिखा हुआ है <clears throat> twenty divided by twenty divided by fifty, okay, twenty divide by fifty, ये किसमें है? फ्रैक्शन में है।
fraction fraction
किसमें है ये? fraction में है। ओके, आपको इसको किसमें बदलना है? डेसिमल में। ओके, तो क्या करोगे आप, ये देखिए फाइव से ज़ीरो कैंसिल कर दोगे।
हाँ।
ओके, फाइव से ज़ीरो आपने कैंसिल कर दिया है, ये कितना बच गया बोलिए, सॉरी ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल किया, not five से ज़ीरो, तो ऊपर बच गया टू और नीचे कितना बच गया,
फाइव
ठीक है, ठीक है ना, ये हो गया। अब आप इसको क्या करोगे, डिवाइड करोगे। क्या करोगे इसको?
डिवाइड
डिवाइड करोगे। तो डिवाइड किस तरीके से करोगे, यहाँ पे टू लिखोगे, यहाँ पे क्या लिखोगे, फाइव।
फाइव
चलो फाइव में टू, टू में फाइव का डिवाइड जाएगा कि नहीं जाएगा? नहीं जाएगा, तो क्या आएगा, डेसिमल।
decimal
और डेसिमल दिखाने के लिए क्या लगाते हैं, zero.
zero
और डेसिमल लगने के बाद हमको क्या परमिशन मिल जाती है, जीरो लगाने की।
zero
Now five four ज़ा twenty, ये हो गया, तो आंसर कितना आ गया, zero point four, zero point four.
twenty
ये क्या था? ये था फ्रैक्शन को डेसिमल में बदलना, फ्रैक्शन को डेसिमल में बदलना।
बदलना।
देखा आपने ना किस तरीके से हमारा जो फ्रैक्शन है वो डेसिमल में बदल गया। अब मैं आपको डेसिमल को फ्रैक्शन में बदलना सिखा रहा हूँ, डेसिमल को फ्रैक्शन में बदलना सिखा रहा हूँ।
फ्रैक्शन
तो देखिए डेसिमल को फ्रैक्शन में कैसे बदलेंगे। मान लीजिए आपके पास ये नंबर लिखा है जीरो पॉइंट फोर, कितना लिखा है, बहुत ईजी है ये।
ज़ीरो पॉइंट ब्रेक करो डेसिमल तो वन आएगा।
जीरो पॉइंट फिर को क्या कर लो, ऊपर लिख दो जीरो फोर, मतलब आपने डेसिमल ब्रेक कर लिया है, डेसिमल को छोड़ दो। अब डेसिमल जितना उसकी जगह क्या लिखो, वन, और जितने डिजिट आफ्टर the decimal है उतने डिजिट जीरो लगा दो, ये सो नो। तो ऊपर क्या बन गया, जीरो फोर को मैं क्या लिख सकता हूँ, फोर, और इसको तो टेन ही लिखना पड़ेगा, बोलिए ऐसा नो।
फोर
अब देखो भाई ये किसकी टेबल में आता है, टेन और फोर दोनों टू की टेबल में आते हैं, तो टू की टेबल में कितने बार, टू टू ज़ा और टू फाइव ज़ा टेन, तो आंसर कितना आ गया, टू अपॉन देखो ध्यान से, कन्वर्ट किया था 0.4 में गया था, तो वहाँ पर मैंने क्या किया था, फ्रैक्शन को किसमें कन्वर्ट किया था, डेसिमल में, और यहाँ पर डेसिमल को किसमें कन्वर्ट कर लिया, फ्रैक्शन में।
टू टू ज़ा
तो है ना मजे की बात। तो आपके सामने अब बहुत सारे टास्क आ रहे हैं डेसिमल को फ्रैक्शन में बदलना, डेसिमल को फ्रैक्शन में बदल। चलिए तो आइए देखते हैं कुछ क्वेश्चन डेसिमल को फ्रैक्शन बदलने वाले। 3.412 डेसिमल है, आइए फ्रैक्शन बदलना है, क्या लिखूंगा, डेसिमल तोड़ूंगा, ऊपर वाला बन जाएगा 3412, डेसिमल की जगह क्या आएगा 1, कितने डिजिट 1003 डिजिट। ओके, जैसे मेरे पास है 0.500, ओके 0.500। तो बच्चों मैं एक चीज़ आपको बता दूं कि आप ये डेसिमल के बाद के डिजिट जो जीरो होते हैं वो किसी काम के नहीं होते, तो आप इसके डिजिट को यूजलेस हैं, ये क्या है यूजलेस, आप इनको गायब कर सकते हो डायरेक्टली। इसका आंसर क्या होगा 0.5। चलो आप कहते हो कि मुझे गायब नहीं करना, नो प्रॉब्लम, बदल लो। तो ये क्या लिखोगे, इसको आप लिखोगे 0500, लिखोगे नहीं लिखोगे? और फिर आप क्या करोगे, डेसिमल को ब्रेक करोगे, तो ब्रेक करोगे तो क्या आएगा 1, और कितने डिजिट है 1 2 3, 1 2 3, बोलो यस और नो। अब चलो काट दो, दो जीरो से दो जीरो क्या हो गए, ऊपर कितना बचा 5, नीचे कितना बचा ये देख लो फाइव अपॉइंट टेन आ गया।
Cancel. Five.
और मैंने कहा था ना कि ये दोनों किसी काम के नहीं है, तो मैंने ये बना दिया था, बना दिया था ना। तो चलो इसको ब्रेक करता हूँ, ये ब्रेक किया, बोलो नीचे कितना आएगा 1, और कितने डिजिट हैं 1 डिजिट, तो 0 आ गया।
One.
और ऊपर कितना बचेगा 0 5, जिसे मैं लिख सकता हूँ फाइव अपॉन टेन। तो पहले भी five upon ten, five one ज़ा फाइव एंड फाइव टू ज़ा टेन, और अभी भी फाइव वन ज़ा फाइव और फाइव टू ज़ा Ten.
Ten.
पहले भी वन अपॉन टू आया और बाद में भी वन अपॉन टू आया, मतलब बाद के डेसिमल किसी काम के, सॉरी डेसिमल के बाद के जीरो किसी काम के नहीं होते।
नहीं
बोलिए समझ में आ रहा है ना? तो ये है क्या कन्वर्जन है भाई साहब बताइए, ये, ये है हमारा कन्वर्जन कौन सा,
Decimal to fraction.
कि fraction to decimal.
Fraction to decimal.
हम्म, ये था डेसिमल टू फ्रैक्शन। क्या था ये, decimal to Fraction.
Fraction.
Okay चलिए आइए देखते हैं और कुछ decimal to, uh, fraction to decimal conversion देखते हैं। जैसे मान लीजिए आपके पास में कोई डेसिमल है 24.24, ये डेसिमल है, आपको इसको फ्रैक्शन बदलना है, तो ऊपर क्या लिखोगे 2424, और नीचे डेसिमल की जगह क्या ब्रेक होगा 1, कितने जीरो 2 0।
Two zero.
चलिए 0.312, बोलिए ऊपर क्या लिखूं, ऊपर क्या लिखूं,
Zero three one.
Exactly 0312, नीचे डेसिमल ब्रेक होगा तो क्या आएगा, और कितने जीरो 3 0, कितने जीरो 3 0।
One. Three.
आ रहा समझ में ना? चलिए जैसे मान लीजिए है 45.45, 54, ओके ऊपर क्या लिखूं,
Four five Forty five point seven point नहीं five
point नहीं आएगा, ऊपर पॉइंट क्यों आएगा? Four five five four, four five five, फिर डेसिमल की जगह क्या आएगा?
five four one two zero
One and double zero. Okay, दो जीरो आ गए। Zero point zero zero two, zero point zero zero two, okay.
two
हम्म, क्या ये डेसिमल काम के हैं कि नहीं है?
नहीं है।
बिल्कुल गलत, ये डेसिमल काम के हैं क्योंकि ये पीछे नहीं है एकदम। ओके, ये डेसिमल अगर पीछे होते लास्ट में तो ये काम के नहीं होते। ध्यान से देखिए, ये डेसिमल टू के पहले हैं, टू के बाद नहीं है। ओके, क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? हाँ, अगर मैं कहता zero point two zero zero तो बताइए ये काम के होते क्या?
नहीं।
नहीं, ये होते काम के नहीं, काम के नहीं, बट ये काम के हैं, इनको मत गायब कर देना।
नहीं।
समझ में आया ना? इनको, इसको आप 0.2 लिख सकते हो, बट इसको 0.2 नहीं लिख सकते।
नहीं है।
तो आइए इसको सॉल्व करना पड़ेगा 0.002 को। कैसे सॉल्व करेंगे बताइए? ऊपर क्या लिखेंगे? ऊपर क्या लिखेंगे?
Zero zero two
002, okay, और नीचे एक डेसिमल की जगह कितना?
one
1, और ये, ये 30, ठीक है ना? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? अब देखिए डेसिमल तो हट चुका है ना, तो ये अब किसी काम के नहीं है, तो इनको, इनसे काटेंगे कि नहीं काटेंगे?
नहीं। नहीं।
मत काटिएगा, नहीं नहीं, कभी नहीं कटेंगे, ये बाद वाले कटते हैं। तो ऊपर कितना बचेगा? 2, और नीचे कितना आएगा? 1000। कितना आएगा? 1000। भाई फीलिंग को समझिए, आपके जेब में किसी ने कहा कि आपकी जेब में 50 रुपीज़ हैं, कितने रुपीज़ हैं?
फिफ्टी
अब आप इसको चाहो तो ज़ीरो ज़ीरो फिफ्टी कर दो, बोलो यस और नो। आप इसको चाहो तो ज़ीरो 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 फिफ्टी कर दो, यस और नो। और आप इसे चाहो तो ज़ीरो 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 और क्या कर दो, फिफ्टी कर दो, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है।
नहीं है।
तो जो नंबर के पहले के होते हैं ज़ीरो ज़ीरो, वो किसी काम के, बट याद रखना डेसिमल ना लगा हो।
नहीं है।
Okay, zero point seven zero zero, हाँ ये वाले डेसिमल किसी काम के हैं कि नहीं है?
नहीं है।
नहीं है, क्योंकि ये सेवन के बाद के हैं, तो इसे आप क्या लिख सकते हो? Zero point seven. अगर मैं लिखूंगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फाइव ज़ीरो, बताइए कौन सा डेसिमल काम का है? ये काम का है?
नहीं।
नहीं, ये काम का है? हाँ, ये काम का है क्योंकि फाइव के पहले है, बट ये काम का नहीं है। तो इसे आप क्या लिख सकते हो? इसे लिख सकते हो zero point zero five.
point zero Five
Okay, अगर आपके पास लिखा है zero point zero zero three two double zero, बताइए ये दोनों काम के हैं?
नहीं।
ये दोनों काम के हैं?
हाँ।
हाँ, तो आप इसे क्या लिख सकते हैं? इसे लिख सकते हैं zero point zero zero three two. Clear है? तो डेसिमल के बाद के जो जीरोज होते हैं एकदम लास्ट में जो होते हैं वो काम के नहीं होते, बट यदि किसी नंबर के पहले लिखे हैं तो वो काम के हैं। समझ में आया आपको? इस तरीके से ये काम के हैं, इनको आप गायब नहीं कर सकते हो। समझ में आया ना? इनको आप गायब नहीं कर सकते हो। Any problem?
चले आगे। तो ये था decimal to fraction, decimal to fraction.
fraction
आइए 0.7 को बदल लेते हैं। कैसे बदलेगा? ऊपर कितना आएगा? 7, क्योंकि भाई जब हटाओगे तो 0 7 बन जाएगा। यस और नो?
हाँ।
0 7 में 7 लिखेंगे और नीचे कितना?
Ten
10। चलो इसको बोलो ये कितना बनेगा? ऊपर क्या आएगा?
five
5 आएगा, नीचे कितना आएगा? डेसिमल की जगह 1 और कितने जीरो?
two
2 0। बोलिए इसमें ऊपर क्या आएगा?
zero zero three two
हम्म, हम्म, 0 0 3 2। भाई डेसिमल की बात का 0 0 3 2, बट अब ये काम का है क्या?
नहीं।
अब ये किसी काम का नहीं है क्योंकि डेसिमल नहीं लगा है। समझ गए ना, डेसिमल नहीं लगा है।
नहीं।
तो 0 0 3 2 में क्या बचा डायरेक्टली?
Three two
3 2, और नीचे कितना आएगा डेसिमल की जगह?
one
1, कितने जीरो? 4 0।
four zero
ठीक है, तो ये देखा आपने decimal to fraction, decimal to fraction.
fraction
तो आपका होमवर्क क्या है? आपको 15 क्वेश्चन जो है डेसिमल टू फ्रैक्शन के मेरे को कन्वर्ट करके दिखाने हैं। Okay, 15 question decimal to fraction, clear हो गया? Decimal to fraction.
fraction
चलिए अब देखते हैं अगला, अगला कंसेप्ट देखते हैं। अगला कंसेप्ट है fraction to decimal, fraction to decimal.
decimal decimal
Okay, तो इसमें दो टाइप के क्वेश्चन आपके पास बनते हैं। ओके, इसमें दो टाइप के आपके पास में क्वेश्चन बनते हैं। एक जिनको आप डायरेक्ट बदल सकते हो, जिनको आप क्या बदल सकते हो?
direct
direct. अब सबसे पहले जान लो किसको बदलना है, फ्रैक्शन को। तो फ्रैक्शन आपको कैसे दिखाई देता है? पी अपॉन क्यू की फॉर्म में। फ्रैक्शन किसमें दिखाई देता है?
P upon Q
मतलब ऊपर जो बैठा होता है पी, इसको बोलते हैं न्यूमरेटर। क्या बोलते हैं?
numerator
और जो नीचे क्यू बैठा होता है इसको बोलते हैं डीन्यूमरेटर।
denom
क्या बोलते हैं? गल, वो ऐसे जल्दबाजी में अपन डिनोमिनेटर बोलते हैं, बट उसका नाम है डिन्यूमरेटर। क्या नाम है उसका सही?
denominator
उसका सही नाम क्या है? डिन्यूमरेटर। ओके, तो अपने पास दो चीजें हो सकती हैं, या तो ये क्यू, या तो ये क्या है, Q जो होगा वो होगा multiple of 10, multiple of 10, 10 का मल्टीपल, 10 का मल्टीपल, सबसे पहला 10 का मल्टीपल कौन होता है?
Q ten
10 वन जा 10 हो सकता है, 10 10, फिर 10 का मल्टीपल कैसा मल्टीपल?
ten
मतलब 10 की पावर्स में, 10 की powers में, है ना, मल्टीपल मत बोलो, क्या बोलो?
power
10 की पावर में, 10 की power में, पावर ऑफ 10।
power
ओके, तो पावर ऑफ 10 मतलब 10 की पावर 1 मतलब 10, 10 की पावर 2 मतलब कितना होता है?
ten
100, 10 की पावर 3 कितना होता है?
hundred one thousand
1000। ये पावर ऑफ 10 होगा मल्टीपल। और दूसरा होगा कि जो Q होगा वो 10 का मल्टीपल, 10 की पावर नहीं होगा, पहले में क्या होगा, टेन की पावर होगा और दूसरे में Q is not equal to power of ten, power of ten, ten की पावर नहीं होगा।
ten
तो मालूम ये बहुत ईजी है, इसको आप डायरेक्ट कर सकते हो और इसमें आपको डिवाइड करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा?
डिवाइड।
डिवाइड करना पड़ेगा, तब फ्रैक्शन डेसिमल में बदलेगा। मैं आपको दोनों एग्जांपल देता हूं, तब आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि सर क्या कह रहे हैं। ओके, चलिए ये मैंने लाइन बना दी। अब दो केसेस हैं, एक जिसका डिनोमिनेटर टेन की पावर में है और एक जिसका डिनोमिनेटर टेन की पावर में नहीं है।
नहीं।
चलिए एक क्वेश्चन लेता हूं जिसका डिनोमिनेटर टेन की पावर में है। 343 अपॉन टेन की पावर में थाउजेंड आ गया। ये बोलो ऐसा नो, ये टेन की पावर है ना, क्योंकि थाउजेंड क्या होता है, टेन की पावर थ्री होता है, टेन की पावर थ्री होता है।
हाँ है। टेन की पावर थ्री।
ओके, और दूसरा एग्जाम्पल मैं ले लेता हूँ ट्वेंटी सेवन अपॉन एट।
नहीं।
देखो टेन की पावर नहीं है, नहीं है ना, एट टेन की पावर कहाँ होती है, नहीं होती है।
हाँ नहीं।
तो आइए देखते हैं, इसको बहुत करना बहुत आसान है, तो इसको कैसे करेंगे आप। देखो भाई कितने काउंट है, zero, one two three.
three
Okay, तो मतलब इसमें डेसिमल कितने प्लेस के पहले आएगा, थ्री प्लेस के पहले। तो राइट से थ्री प्लेस गिरो, तो ये पहला प्लेस, ये दूसरा प्लेस और ये तीसरा प्लेस।
थ्री
तो यहाँ पे डेसिमल आएगा तीन प्लेस के पहले, थ्री फोर थ्री, और क्या लगा दो दिखने के लिए, जीरो।
और ज़ीरो।
आई बात समझ में ना, उल्टा हो गया।
हाँ।
अभी पढ़ा था अपन ने डेसिमल टू फ्रैक्शन, इसी को कन्वर्ट करके देख लो, 0.343 को अगर आप फ्रैक्शन में बदलोगे तो ऊपर का डेसिमल हटेगा तो नीचे क्या आएगा, वन, और ये कितने आएंगे, तीन जीरोस, यस और नो, और ऊपर कितना आ गया, 343।
वन forty three
तो ये था डेसिमल टू फ्रैक्शन, और इसका ऊपर आपने देखा वो क्या हो गया, फ्रैक्शन टू decimal.
decimal
तो जैसे चलिए एक बार और एग्जांपल ले लेता हूं मैं, 543 अपॉन हंड्रेड, 543 अपॉन हंड्रेड, भाई कितने जीरो हैं, टू जीरो, तो टू पॉइंट गिन लो, और यहाँ पे क्या लग जाएगा, decimal, तो आंसर कितना आएगा, 5.43 is the answer.
टू decimal five point four
But इसमें आप कुछ नहीं कर सकते क्योंकि नीचे क्या बैठा है, एट, आपको डिवाइड ही करना पड़ेगा। चलो एट से डिवाइड करते हैं ट्वेंटी सेवन को। चलो एट की टेबल पढ़ो, एट थ्री ज़ा twenty four, बोलो कितना आया, थ्री, decimal लगेगा तो ये क्या बन जाएगा, जीरो।
eight three twenty four three
एट, एट थ्री ज़ा फिर से कितना आएगा, twenty four, बोलो कितना आया, six, कितना आया, सिक्स।
twenty four six
ओके, फिर डेसिमल लगा लगा ही हुआ है तो ज़ीरो आ जाएगा। फिर एट आठ से सात बार, एट सेवन या फिफ्टी six, कितना आया, four, decimal लगा है तो क्या आ जाएगा, ज़ीरो।
टी six four zero eight five forty
फिर एट five जा फोर्टी, लो आंसर आ गया। तो आप क्या लिखेंगे, twenty seven by eight equal to three point three seven five.
point seven
Done, any problem?
no.
तो इस तरीके से आप जो है <laughs> डिवीजन परफॉर्म करते हैं, ठीक है ना। तो आपने देख लिया फ्रैक्शन को डेसिमल में बदलना और डेसिमल को फ्रैक्शन बदलना, दोनों चीजें देख ली।
फ्रैक्शन
डेसिमल को फ्रैक्शन में बदलना और फ्रैक्शन को डेसिमल में। तो फ्रैक्शन को डेसिमल में बदलने के साथ आपके साथ दो चीज हो सकती है। हो सकता है नीचे टेन की बारात मिल जाए, टेन की बारात मतलब टेन की पावर वन, टेन की पावर टू, टेन की पावर थ्री, टेन की पावर फोर, समझ में आ रहा है?
हाँ
तो नीचे हो सकता है आपको किसकी बारात मिल जाए, टेन की, ten की पावर वन यानी टेन, ten की पावर टू मतलब टेन का दो बार मल्टीप्लाई कितना होता है हंड्रेड, और टेन की पावर थ्री मतलब टेन का कितने बार multiply, तीन बार।
ten ten hundred one thousand one
तो ये टेन बड़ी गजब चीज़ है, इसमें मल्टीप्लाई होते जाए, जितने जीरो हैं वो रखते जाओ बस। ये कितना हो गया वन थाउजेंड। टेन की पावर फोर मतलब टेन कितने बार मल्टीप्लाई, फोर बार।
four one
okay sorry इसको मिटा दो। तो क्या हो गया आंसर टेन थाउजेंड।
ten thousand
समझ में आया ना कितना हो गया टेन थाउजेंड। इस तरीके से टेन की पावर है, तो टेन की पावर नीचे आ गई तो मजे की बात है, फिर तो अपन डायरेक्ट कर लेंगे। और अगर टेन की पावर नहीं है तो क्या करना पड़ेगा हमको, डिवाइड करना पड़ेगा। तो हमने क्या क्या सीख लिया, हमने सीख लिया decimal to fraction, fraction to decimal, दो चीजें हमने सीख ली।
decimal
अब अपन पढ़ते हैं अगली चीज जिसका नाम है डेसिमल एडिशन। क्या नाम है, decimal addition.
decimal addition ये भी हो
तो देखिए डेसिमल एडिशन बड़े मजे की चीज़ है, बड़ी आसान चीज़ है। जैसे आप नॉर्मल एडिशन करते थे वैसे ही डेसिमल एडिशन है। मान लो आपके पास आ गया 0.5 प्लस 4.3536, ये लो। अब आप बोलोगे ओ भाई क्या है ये, ठीक है ना।
ज़ीरो लगा देंगे
तो आपकी मर्जी, आपको ऊपर किसको रखना, आपको नीचे किसको रखना है, ठीक है ना। तो दो तरीके हैं, आपने कहा अच्छा ये बड़ा वाला इसको ऊपर रख दो, 4.3536 ऐड करना है और इसमें क्या ऐड करना है 0.5।
six five नहीं
अब तो दिक्कत नहीं है, तो भाई यहाँ कुछ नहीं है तो क्या लगा दो zero, तो ये आएगा सिक्स, ये आएगा थ्री, ये आएगा five, five plus three eight, और ये क्या आएगा फोर।
zero five eight
समझ गए ना। देखिए addition में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, एडिशन में किसको इसमें इसको ऐड करो या इसको इसमें ऐड करो, रिजल्ट एक ही आता है, क्योंकि टू प्लस थ्री भी फाइव होता है और फाइव प्लस थ्री भी कितना, सॉरी, और थ्री प्लस टू भी कितना होता है five.
four point three five
Addition में कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, मगर सब्ट्रैक्शन में भाई ध्यान रखना,
बड़ा ऊपर छोटा नीचे।
हाँ सब्ट्रैक्शन में ध्यान रखना कि सब्ट्रैक्शन में किससे किसको सब्ट्रैक्ट करने को बोला गया है। आप छोटी क्लासेस में तो बड़े से छोटे को ही सब्ट्रैक्ट करवाएगा, समझ में आया। तो ये तो देख लिया आपने एडिशन, क्या देख लिया आपने एडिशन। अब देखिए सब्ट्रैक्शन, जैसे आपको क्वेश्चन आ गया सब्ट्रैक्ट सब्ट्रैक्ट टू पॉइंट थ्री, समझ, ठीक है ना, सब्ट्रैक्ट two point three eight two from four point one eight five. ये देखो जी आ गया क्वेश्चन। इसको सब्ट्रैक्ट करो, किससे, इससे, मतलब इस चीज से सब्ट्रैक्ट करना है इसको।
Four point one
ओके, तो क्या लिखोगे इसको, दिस इज इक्वल टू 4.185 से सब्ट्रैक्ट करना है किसको, 2.382। ओके, थोड़ा सा मैं क्वेश्चन चेंज करता हूँ, मैं यहाँ पे 1 डाल देता हूँ। क्या डाल देता हूँ, लो 1 है यहाँ पे। अब आप सोचोगे अरे यहाँ तो कुछ नहीं है, तो डोंट वरी, जीरो लगाओ, जितने लगाने उतने लगा लो, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है।
नहीं।
ओके, आइए अब करते हैं। तो ये 0 है, ये बोरो लेगा तो इसको 4 बना देगा, ये 10 बन जाएगा। 10 में से 1 गए 9, ये कितना बन चुका था 4, 4 में से 2 गए 2, 8 में से 8 गए और ये बन जाएगा, बोरो लेके 11 बन जाएगा, 11 में से 3 गए 8।
Nine zero eleven eight
ओके, और ये बोरो दिया होगा तो क्या बन चुका होगा 3, और 3 में से 2 गए कितना 1, तो आंसर आ गया 1.8029। कितना आ गया 1.8029।
one point eight zero two
इस तरीके से अपन सब्ट्रैक्शन करते हैं। क्लियर हुआ? इस तरीके से हम सब्ट्रैक्शन करते हैं। चलिए एक और देते हैं क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन लेता हूं मैं सब्ट्रैक्ट करने के लिए। मान लीजिए आपके पास कोई नंबर है 4.2 और इसमें से आपको सब्ट्रैक्ट करना है, ओके, इसमें से आपको सब्ट्रैक्ट करना है 2.1235। लो, इतना बड़ा नंबर सब्ट्रैक्ट करना है। ओरिजिनली देखो ये नंबर बड़ा है 4.2, क्योंकि इसका पहला डिजिट क्या है 4 है और इसका पहला डिजिट क्या है 2 है। तो भाई इसके सामने क्या लगा लो इधर पे 0।
zero
चलो अब सब्ट्रैक्ट करो, 10 में से 5 गया कितना बचा 5, ये 10 गया इससे तो ये क्या बन जाएगा 9, 9 में से 3 गया कितना बचा 6, ये इसको इसका दिया होगा तो यहाँ भी क्या बच गया होगा 9, 9 में से 2 गए 7, अच्छा ये कितना बच गया होगा 1, तो 1 में से 1 गए 0 और 4 में से 2 गए कितना बचा 2, तो आंसर कितना आ गया 2.0765।
five nine six nine seven one zero two two point zero seven six five
So answer is two point zero seven
point zero seven six five
zero seven six five.
six
अब इसको आपको डेसिमल में बदलना है, सॉरी डेसिमल में तो है ही है, अगर आपको इसको फ्रैक्शन बदलना है तो बेस्ट तरीका 2.0765, ओके अपॉन में करो, इसको काटो तो क्या लिखो 1 1 2 3 4, और आप जब काटा पीटी करते हो ना तो बगल में एक बार आंसर अच्छे से लिख लिया करो 20765 अपॉन कितने थाउजेंड, 10,000।
fraction
बोलिए आ गया समझ में? तो इस तरीके से आपने क्या सीख लिया, डेसिमल सब्ट्रैक्शन। क्या सीख लिया, डेसिमल सब्ट्रैक्शन।
decimal
तो डेसिमल एडिशन हो गया, डेसिमल सब्ट्रैक्शन हो गया। अब देखते हैं decimal multiplication. Decimal multiplication
multiple
तो आइए डेसिमल मल्टीप्लिकेशन देखते हैं, डेसिमल मल्टीप्लिकेशन क्या होता है। जैसे आपके पास कोई नंबर है 2.43 और इसमें आपको मल्टीप्लाई करना है एक नए नंबर का, ओके, जैसे 1.46। तो अभी तक जैसे आप मल्टीप्लाई करते आते थे ना बिंदास 243 इंटू वन फोर्टी सिक्स, वैसे ही मल्टीप्लाई करो, कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ओके। तो पहले तरीका मैं आपको दो तरीके सिखाता हूँ, ऐसे पहले मल्टीप्लाई कर लो। 243 इंटू, पहले आप नॉर्मली डेसिमल को भूल के मल्टीप्लाई करो। चलो सिक्स थ्री ज़ा एटीन, कितना आएगा वन, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर प्लस वन कितना हो गया twenty five, carry I two, six to जा ट्वेल्व प्लस टू कितना हो गया फोर्टीन, ये कैंसिल करिए।
Twenty five. Fourteen.
फोर थ्री जा ट्वेल्व, ट्वेल्व की कैरी आई वन, फोर फोर जा sixteen plus one seventeen, four to जा एट प्लस वन कितना नाइन, Okay, ये भी आएगा क्रॉस, ये भी आएगा क्रॉस।
Nine.
वन थ्री जा थ्री, वन फोर जा फोर एंड वन टू जा टू।
Three.
चलिए अब ऐड करिए, इधर पे एट, इधर पे Seven, सात चार ग्यारह, बारह तेरह चौदह, फोर्टीन, ओके, फोर्टीन।
Eight. Seven. Fourteen.
देखो कैरी कितनी आई, वन आई है, ध्यान रखना, कैरी कितनी आई है one. Now one plus nine ten, ten plus four fifteen, और वन कैरी का कितना हो गया फिफ्टीन का five, carry is one, now two plus one equal to three.
Fifteen. Fifteen.
ये हो गया ये वाला मल्टीप्लिकेशन फोर, जिसको प्योर अपन ने अभी तक कोई डेसिमल डेसिमल नहीं लगाया, नहीं लगाया ना। चलिए अब देखते हैं आगे, मतलब मैं लिख भी देता हूँ कितना आया, three five four seven eight, normal multiplication ये वाला है, हुआ ना। अब डेसिमल काउंट करो, वन टू, कौन से डेसिमल के राइट प्लेस, कौन से प्लेस, Left मत काउंट करना, राइट प्लेस।
Two. Right place.
इसमें कितने हैं टू, इसमें कितने हैं To, two plus two कितना हो गया Four.
Two. Four.
अब फोर प्लेस यहाँ से गिनो, वन टू थ्री फोर, और यहाँ क्या लगा दो डेसिमल। तो आंसर इसका कितना बनेगा three point five four seven eight, okay.
Three point five four seven eight.
एक टेक्निक मैं आपको और सिखाता हूँ, ये तो बेस्ट है ही है, एक टेक्निक और देखिए, two point four three multiply by one point four six, करना है कि नहीं करना? चलो इसका डेसिमल ब्रेक कर लो, ब्रेक करोगे डेसिमल की जगह कितना वन, कितने जीरो, दो जीरो, इधर भी ब्रेक कर दो, कितने जीरो, वन, दो जीरो, बोले ऐसा नो।
One. दो ज़ीरो।
ऊपर कितना आ गया भाई साहब two forty three into one forty, और नीचे कितना आ जाएगा दो जीरो ये, दो जीरो ये, टोटल वन लगा के कितने जीरो, फोर जीरो, यस और नो, चार जीरो।
Six.
अब भाई ऊपर का मल्टीप्लाई तो ये है अपने पास, है कि नहीं है, है ना। तो मैंने लिखा three five four seven eight divide by कितना one two three four five, sorry four, ये है। हमको आंसर किस फॉर्म में चाहिए, डेसिमल की फॉर्म में, किसकी फॉर्म में, डेसिमल।
Decimal.
बट ये क्या है, फ्रैक्शन है, तो फ्रैक्शन को डेसिमल बदलने के लिए जीरो जीरो कितने काउंट करो, वन टू थ्री फोर, चलो वन टू थ्री फोर यहाँ पर लगेगा, तो आंसर कितना आएगा three point five four seven eight, okay.
Four. Four.
तो दो तरीके, अगर आपको डेसिमल से डर लगता तो आप हंड्रेड के फॉर्म में भी कन्वर्ट कर सकते हो, ठीक है ना, नहीं तो मल्टीप्लाई डायरेक्टली तो है ही। बोलो समझ में आया कि नहीं आया, कोई दिक्कत? तो आपने देख लिया क्या डेसिमल मल्टीप्लिकेशन देख लिया है। अब देखते हैं डेसिमल डिवीजन, क्या देखते हैं, दो नंबर का डिवीजन, दोनों डेसिमल में ही है, तो मैं इसको बोलूंगा कि हम पढ़ रहे हैं डेसिमल डिवीजन।
Decimal
बोलिए जी, ठीक है। तो हम क्या पढ़ने जा रहे हैं? डेसिमल डिवीजन। आइए, बहुत इजी है। जैसे मान लीजिए आपके पास कोई नंबर है 2.43 और 3.14, ये नंबर है, दोनों को डिवाइड करना है। ओके, तो बहुत ही सिंपल है। देखिए इसका जो डेसिमल, नीचे वाले का डेसिमल कहाँ ब्रेक होता है?
ऊपर।
ऊपर। तो डेसिमल की जगह क्या आता है? वन। कितने जीरो? दो जीरो। और ऊपर वाले का डेसिमल कहाँ ब्रेक होता है?
नीचे।
नीचे। यहाँ भी आएगा वन और कितने जीरो?
वन दो ज़ीरो।
दो जीरो। हंड्रेड से हंड्रेड क्या हो गए?
कैंसिल।
कैंसिल। ऊपर कितना बचा?
Two four three three hundred forty.
243 और नीचे कितना बचा? 314। तो ये इस फॉर्म में आप लिख सकते हैं। और ज़्यादा सॉल्व करने को बोला गया है तो बहुत मेहनत लगेगी, और ज़्यादा सॉल्व कर लीजिएगा, डिवाइड करना पड़ेगा।
Divide करना
ओके, एक और क्वेश्चन लेते हैं। जैसे मान लीजिए आपके कोई क्वेश्चन है 0.08 डिवाइडेड बाई 0.2। लो सिंपल क्वेश्चन है, डिवाइड करना आपको। तो क्या करोगे? 0.08 को मैं क्या लिखूंगा? ऊपर 8, क्योंकि 0 0 सामने आएगा उसका कोई मतलब होता ही नहीं है।
एट मतलब नहीं होता।
चलो डेसिमल ब्रेक करो, डेसिमल के लिए कितना? 1 और कितने जीरो?
One two zero
to zero. नीचे देखो 0.2 को मैं क्या लिखूंगा? 2, और डेसिमल ब्रेक होगा तो इधर आएगा 1 और इधर कितना? 0।
one zero.
बोलिए यस और नो। चलो काटा कूटी करें, एक जीरो से एक जीरो Cancel, to से कितने बार?
Cancel.
फोर बार, टू फोर ज़ा एट।
Four
आंसर कितना आया? एट अपॉन टेन। भाई eight sorry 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 four upon ten, four upon ten.
four upon ten.
तो ऊपर बचा फोर, नीचे कितना बचा? टेन। यस और नो। अब फोर अपॉन टेन को मैं डेसिमल फॉर्म में क्या लिख सकता हूँ? फोर अपॉन टेन को मैं डेसिमल फॉर्म लिख सकता हूँ zero point four. Yes और नो, क्योंकि भाई ऊपर फोर है, एक जीरो पीछे चला जाएगा डेसिमल। यस और नो, नहीं है समझ में?
Okay.
Clear है? चले आगे। <clears throat> Okay, चलिए अगला क्वेश्चन देखता हूं मैं। Zero point zero one six, ठीक है ना, zero point zero one six, एक और जीरो लगा दो चमकाने के लिए, और नीचे कितना है? जीरो पॉइंट फोर। लियो भाई, कोई मतलब है क्या इस जीरो का?
नहीं।
डेसिमल के पहले कोई मतलब नहीं है, बट इस जीरो का मतलब है। चलो ब्रेक कर दो, तो ऊपर वाला नंबर क्या बचेगा? ओनली सिक्सटीन, और डेसिमल के बाद, डेसिमल के जगह कितना आएगा?
Sixteen.
वन, और कितने जीरो?
One. Three.
Three zero. चलो नीचे देखते हैं, नीचे क्या फोर है, तो जीरो पॉइंट फोर का डेसिमल हटेगा तो जीरो बचेगा, उसका कोई काम नहीं रहेगा।
Four.
तो नीचे कितना बचा? फोर, और ऊपर डेसिमल की जगह और कितने डिजिट?
One. One.
चलो बहुत बढ़िया, काटो, जीरो से जीरो Cancel, four की टेबल में फोर वन जा Four और फोर फोर जा Sixteen.
Cancel. Four. Six.
लियो भाई, ऊपर कितना बचा और नीचे कितना बचा?
Four. Hundred.
बिल्कुल सही। इसको मैं क्या लिख सकता हूँ? देखो कितने जीरो, दो जीरो है ना, तो मतलब दो के पहले तो चार तो एक डिजिट है, अगला डिजिट नहीं है तो क्या लगाना पड़ेगा?
हाँ। ज़ीरो।
जीरो। अब क्या लगेगा?
डेसिमल।
डेसिमल। अब इस डेसिमल दिखाई दे इसके लिए क्या लगेगा? तो आंसर कितना बन गया?
ज़ीरो।
Zero point zero four. Clear हुआ? चलो एक और क्वेश्चन हो जाए।
Zero point zero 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 two four divided by zero point two. Okay, ये क्वेश्चन है, ये हमको डिवाइड करना है। ओके, आइए इसको डिवाइड करते हैं। तो जब इसको डेसिमल पार्ट में तोड़ेंगे तो ये सारे जीरो हट जाएंगे कि नहीं हटेंगे? जब इसको फ्रैक्शन में तोड़ेंगे तो ये सारे जीरो हट जाएंगे कि नहीं हटेंगे? तीन जीरो। तो ऊपर केवल क्या दिखाई देगा?
Twenty four.
और 24 के अपॉन में क्या रहेगा बोलो? डेसिमल की जगह कितना?
One.
वन।
हाँ one.
डेसिमल की जगह One. और कितने digit?
One two three four five five.
One two three four five zero लगा है।
Five.
मल्टीप्लाई बाई नीचे क्या बचेगा बेटा?
Two.
To. और कितने डिजिट ऊपर? वन लगा, कितने zero?
One one zero.
One zero. आ गया समझ में ना?
हाँ।
चलो काट दो, जीरो से जीरो कैंसिल।
कैंसिल।
टू से कितने बार? ट्वेल्व बार।
ट्वेल्व बार ट्वेल्व बार।
कितने बार? तो ऊपर बचा ट्वेल्व और नीचे कितना बचा? One two three four zero. One two three four. चलो डेसिमल में लिखूंगा, कितने जीरो कितने डिजिट आएंगे बोलो? वन टू थ्री, हाँ तो ट्वेल्व तो लिखा है, वन टू वन टू हो गया, थ्री जीरो लगाया, लगा दूं डेसिमल की एक और जीरो लगेगा, एक और, वन टू थ्री फोर, अब लगेगा डेसिमल।
थ्री फोर। हाँ। एक और। अब डेसिमल।
यस, तो zero point zero zero one two is the answer. Clear हुआ कि नहीं हुआ?
हाँ।
इस तरीके से डेसिमल डिवीजन करते हैं। एक और ले लें एग्जाम्पल।
हाँ एक और।
चलिए तो एक और एग्जाम्पल मैं लेता हूँ, zero point zero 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 three two. Okay, और इसमें मैं डिवाइड करता हूँ जीरो पॉइंट वन सिक्स को।
हाँ।
किसको डिवाइड करता हूँ?
Zero point one six.
Zero point One six को मैं डिवाइड करता हूँ, ठीक है।
One six.
चलो डिवाइड करता हूँ तो ऊपर से क्या बचेगा? केवल थर्टी To, और नीचे डेसिमल की जगह वन लगाए।
Thirty two.
बोलो कितने डिजिट लगाऊं?
Digit two.
हाँ जीरो कितने लगाऊं, कितने जीरो लगाऊं? Sorry two, sorry two two zero.
Two.
भाई जीरो के बाद देखो ना कितने डिजिट हैं डेसिमल के बाद वहां ऊपर
One two five.
Five, तो कितने जीरो आएंगे बोलो?
Five.
आया समझ में ना? हाँ, और नीचे क्या लिखूं बोलो मैं? जीरो पॉइंट वन सिक्स है ना, वन सिक्स को ब्रेक करूंगा क्या आएगा बोलो?
हाँ। वन।
हाँ वन आएगा।
वन आएगा टू टेन और टू ज़ीरो।
क्या बोल रहे कर, क्या कह रहे हो भाई, देख के बोलो। नीचे जीरो पॉइंट वन सिक्स है ना, तो नीचे क्या लिखते हैं?
हाँ।
नीचे का डेसिमल कहाँ टूटता है?
ऊपर।
तो नीचे क्या बैठेगा? नीचे तो वन सिक्स बैठेगा ना। अरे ये कहाँ जाएगा भाई, यही तो, यही तो आएगा वन सिक्स। देखो ये डेसिमल ब्रेक हो जाएगा ना, तो ऊपर कितना आएगा? One zero Zero.
zero.
समझ में आया कि नहीं आया? ये वन सिक्स भी तो रहेगा यहीं पर नीचे वाला, यस कि नो?
हम्म।
ओके चलो काटो, टू जीरो से टू जीरो, सिक्सटीन की टेबल में सिक्सटीन वन जा, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, तो ऊपर कितना बचा?
कैंसिल। सिक्सटीन सिक्सटीन टू थर्टी
टू, और नीचे वन एक दो तीन जीरो।
टू।
बोलो यस और नो? तो कितने डिजिट के बाद डेसिमल लगेगा, कितने डिजिट के पहले?
Three
थ्री डिजिट के पहले। कितने डिजिट के पहले?
three
तो एक डिजिट है जीरो, दूसरा सॉरी एक डिजिट है टू, दूसरा डिजिट, तीसरा डिजिट, अब ये लगाया और ये लगाया जीरो।
zero zero decimal zero हाँ नहीं
समझ में आया? कोई दिक्कत? चलिए एक और क्वेश्चन लीजिए, zero point zero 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 sixty four, clear? और zero point zero zero eight, clear है? चलो ब्रेक करते हैं। ऊपर क्या लिख दूं? ऊपर क्या लिख दूं?
एट
एट क्यों लिखूंगा ऊपर, गधे हो क्या? ऊपर का डिजिट नीचे टूटता है ना, तो ऊपर क्या लिख दूं?
हाँ sixty four
हाँ सिक्सटी फोर। अब सिक्सटी फोर का डेसिमल थोड़ा नीचे कितना आएगा?
one one two three four five six six
वन। बोलो कितने zero? One two three four five six.
six
और यहाँ पे क्या लगेगा? मल्टीप्लाई। क्या लगेगा?
multi
मल्टीप्लाई। बोलो ध्यान से बोलना, नीचे क्या आएगा?
eight
एट। वेरी गुड, नीचे आया एट, ऊपर क्या आएगा?
one
वन आया डेसिमल की जगह, और कितने zero?
three
Three. One two three. चलो थ्री जीरो से three zero cancel, eight eight जा, हाँ ऊपर कितना बचा?
cancel sixty four
केवल एट, एट वन जा एट, हाँ या ना? और नीचे कितना बचा? थाउजेंड, थ्री जीरो। बोलो यस और नो। तो कितने डिजिट के पहले आएगा डेसिमल? थ्री डिजिट के पहले। तो अकेला एट तो है वन डिजिट, दूसरा डिजिट, तीसरा डिजिट और क्या डेसिमल, और ये दिखाने वाला जीरो। तो आंसर हो गया zero point zero zero eight.
six eight eight eight
Clear हो गया? आ गया समझ में? एनी प्रॉब्लम? तो इसको हम बोलते हैं डेसिमल डिवीजन। डेसिमल डिवीजन आई बात समझ में ना? सो आपने आज क्या क्या सीखा? Decimal to fraction, fraction to decimal, decimal addition, decimal subtraction, decimal division, decimal multiplication.
decimal addition subtraction
छह चीजें आपने सीख ली हैं। क्लियर हो गया? Any problem? अब चलिए एक क्वेश्चन करते हैं जो आपके एग्जाम में आया हुआ है, उस क्वेश्चन को देखते हैं। चलिए तो गाइज एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस उठाते हैं। जैसे पहला अपने पास जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन क्या है देखिए, हमको क्वेश्चन कह रहा है, अगर उसके पहले मैं उसका कंसेप्ट बता दूं आपको कि वो कंसेप्ट क्या है। देखिए अगर आपके पास कभी लिखा रहे कि <clears throat> x into eight equal to sixty four, okay, आप देखिए एट यहाँ पर क्या है, मल्टीप्लाई में है, तो कोई भी चीज़ अगर मल्टीप्लाई में लेफ्ट में है तो राइट में किस में चली जाएगी, डिवाइड में।
multiply divide
तो आप पर आपको x चाहिए है तो सिक्सटी फोर डिवाइडेड बाई eight, और ऐसे ही अगर कोई चीज़ डिवाइड में है तो ऊपर आके किस में हो जाएगी, मल्टीप्लाई में।
eight
मतलब ऊपर की चीज़ अगर नीचे जाए तो डिवाइड कर दो, ओके, मतलब मल्टीप्लाई वाली चीज़ डिवाइड में हो जाती है और डिवाइड वाली चीज़, बस एक लाइन ऐसी याद रखनी है आपको, ठीक है ना।
divide multi
तो एट से काट दो, कितना हो गया, sixty four, eight, eight eight जा सिक्सटी फोर, तो आंसर कितना आया, एट। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? ठीक है ना। तो इस पर आगे चल के बहुत सारी प्रॉब्लम्स बनेंगी, वो अपन प्रॉब्लम देखेंगे, बट अभी सिंपल सिंपल प्रॉब्लम देते हैं। देखिए आपके एग्जाम में जो आया हुआ क्वेश्चन है वो क्या है, इसी पर कंसेप्ट पर क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है कि 154 Multiply by eighteen equal to two seven seven two, ये है, ये क्वेश्चन दिया था। तो आपको कह रहा है कि बताइए two seven seven two, sorry, twenty seven point seven two divided by one point eight क्या होगा, ये आपसे पूछा गया है। ओके, ये आपसे पूछा गया twenty seven point seven two divided by one point eight क्या होगा। तो सर ने आपको डेसिमल डिवीजन तो सिखा दिया ना, तो मैंने क्या सिखाया था भाई, इसको ब्रेक करोगे तो ऊपर क्या आएगा बोलो, वन और ज़ीरो, ठीक है ना।
वन
फिर इसको ब्रेक करोगे तो इसकी जगह वन और दो ज़ीरो, बोलिए यस और नो।
वन और दो ज़ीरो
ज़ीरो से ज़ीरो क्या हो गए, cancel, मतलब क्या बच गया ऊपर two seven seven two divide by कितना eighteen into one upon कितना टेन।
cancel two seven seven two divide by one eight ten
अब जरा ध्यान से देखो जो आपको दिया गया है उसमें से क्या ये वाली चीज़ बन सकती है, यहाँ से ये वाली चीज़ बन सकती है क्या? बेशक बन सकती है। ध्यान से देखो ये मल्टीप्लाई में है, 18 अगर इसके नीचे चला जाए 2772 के नीचे किसको ले लूँ मैं, 18 को, तो यहाँ पर क्या बचेगा ओनली 154 बचेगा ना।
eight divide one fifty
मतलब इतने टर्म की वैल्यू कितनी आ रही है 154।
one fifty
तो मैं यहाँ पे क्या लिख सकता हूँ 154 into one upon कितना 10, one upon ten.
one fifty four ten ten
भाई वन से मल्टीप्लाई करने में कोई फर्क तो होता नहीं, तो 154 वन या 150 upon में कितना 10।
four ten
अब डेसिमल में लिखेंगे तो 10 क्या करेगा, वन डिजिट पीछे चला जाएगा, तो आंसर बोलो कितना आएगा,
fifty fifteen point four
हम्म हाँ बिल्कुल सही आंसर होगा 15 पॉइंट, देखिए ऑप्शन में मैच कर रहा है 15.4 is the correct answer.
four B
Okay, तो इस तरीके से ही आपने इसका आंसर निकाल लिया। चलिए एक और देखते हैं एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में एक और क्वेश्चन जो आया हुआ है वो भी हम देखते हैं। चलिए <clears throat> तो वो क्वेश्चन क्या है, क्या है, क्या है, ये मिल गया मुझे वो क्वेश्चन। क्वेश्चन कह रहा है कि आपको सम निकालना है। ओके, क्वेश्चन कह रहा है आपको सम निकालना, सम मतलब ऐड करना, ऐड करना ही सम होता है। ओके, चलिए सम करना है किन किन नंबर का, आपके सामने कुछ नंबर दिए हैं 7.7, फिर अगला नंबर दिया है 7.07, फिर अगला नंबर दिया है 7.007 और फिर अगला नंबर आपको दिया है 77.0077, ठीक है ना। तो भाई क्या होता है एडिशन के लिए कि सारे डेसिमल एक सिधाई में होने चाहिए, होने चाहिए कि नहीं होने चाहिए? तो आप एक काम करो, इनको सबको एक सिधाई में रखने के लिए सबसे पहले बड़ा नंबर लगा लो, और अगर आप बड़ा नंबर नहीं लगाओगे तो आपको इनके सामने भी जीरो जीरो लेना पड़ेगा और पीछे भी जीरो लेना पड़ेगा, क्योंकि आगे जीरो लगाने का और पीछे जीरो लगाने का कोई फर्क होता नहीं है। तो सबसे बेस्ट है सबसे ऊपर अपन बड़ा नंबर लिखें। तो सबसे ऊपर मैंने लिखा 77.00,
seventy seven point zero zero seven seven
okay यहाँ पे 77 पॉइंट ये हो जाएगा 0077, ठीक है।
zero zero seven
उसके बाद ये नंबर आ रहा है तो क्या आ जाएगा 7.007, और इसके बाद ये नंबर है कितना आ जाएगा,
seven point zero zero seven seven point Zero seven.
Zero seven और लास्ट में सेवन पॉइंट सेवन।
Seven point seven.
चलिए अब देखिए आप यहाँ पे ज़ीरो लगा दीजिए, यहाँ पे ज़ीरो लगा दीजिए, यहाँ पे ज़ीरो ज़ीरो और ज़ीरो लगा दीजिए अगर आपको डर लग रही तो।
Zero.
और यहाँ भी चाहें तो आप ज़ीरो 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 लगा सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। चलिए सेवन में ज़ीरो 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 ऐड करेंगे सेवन, सेवन प्लस सेवन कितना फोर्टीन, कैरी कितनी आएगी वन, तो वन यहाँ पे आ जाएगी, मैं लिख सकता हूँ।
Seven. Fourteen. One.
सेवन प्लस वन कितना हो गया एट, और ये कितना हो गया सेवन, यहाँ पे क्या आएगा decimal, seven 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 seven, seven four जा ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट का क्या आएगा जी एट आएगा ना, ट्वेंटी एट का यूनिट प्लेस तो एट है तो यहाँ पे एट आएगा, कितना बचा टू, और सेवन प्लस टू कितना हो गया नाइन, तो आंसर आएगा ninety eight point seven eight four seven.
Eight. Seven. Twenty eight. Eight आएगा। Nine. Ninety eight point seven eight four seven.
चलिए तो इसे चेक करते हैं हमारे आंसर में नाइन्टी एट पॉइंट कितना आया seven eight four seven.
Seven eight four seven.
<clears throat> Okay, correct answer है ए, क्या है A is the correct answer. आ गया seven eight four seven, no no B is the correct answer, B हमें करेक्ट आंसर यहाँ पे दिया गया है।
B.
ओके डन। तो ये रही दोस्तों आज की क्लास, इसमें हमने काफ़ी सारी चीज़ें कवर करी है। सेकेंड क्लास में हम कुछ नई चीज़ें लेकर के आएंगे, ज़रूर कमेंट कीजिएगा आज की क्लास आपको कैसी लगी। हमसे जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।